सो हेलो गाइज, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ Free tech में। तो दोस्तों यहाँ पे फाइनली आ चुका है हमारे पास Realme band. And you know guys, यहाँ पे Realme Band के साथ Realme six Pro and guys यहाँ पे Realme six को भी लॉन्च किया गया था। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मुझे सबसे इंप्रेसिव लगा जो कि Realme Band का प्राइस। ओके, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो काफ़ी एक रीजनेबल प्राइस के साथ इसको जो कि लॉन्च किया गया है। तो यार इस वीडियो के अंदर बेसिकली इसी के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं कि कैसा है Realme Band, तो आप लोग इसको कैसे अपने डिवाइस के साथ इसको जो कि कनेक्ट वगैरह करें। तो इस वीडियो के साथ आप लोग एंड तक बने रहिए। एंड गाइस वीडियो के एक बार से आप लोग लाइक करना एंड चैनल पे अगर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे एक बार से आप लोग प्रेस कर लेना। तो गाइस यहाँ पे स्टार्टिंग करते हैं हम लोग छोटा सा एक Unboxing से। ओके, तो कुछ इस टाइप का जो कि आप लोग एक बॉक्स कंटेंट देखने को मिलेगा Realme Band का, एज you can see. ये देखिए दोस्तों यहाँ पे जो कि पीछे कुछ इसका स्पेक्स दिया हुआ है, I P sixty eight water proof भी है बेसिकली ये। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे फटाफट से करते हैं इसको ओपन एंड गाइज देखते हैं अंदर से हमें क्या कुछ देखने को मिलता है। Then guys यहाँ पे जो कि आप लोगों का Realme Band निकल कर आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों जो कि एक चिपकाया हुआ है Realme Band and इसको जो कि एक बार से कर लेते हैं ओपन एंड गाइज देखते हैं अंदर और क्या कुछ दिया गया है। तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, देखिए बिल्कुल से यहाँ पे खाली है, कुछ यहाँ पे यूजर मैनुअल्स वगैरह दिया गया है। तो इसको पढ़कर जो कि आप लोग अपने Realme Band को यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे चलिए इसको उतारते हैं अभी सबसे पहले। ओके, तो दोस्तों ये रहा जो कि Realme Band। तो इसके ऊपर जो कि एक स्टिकर चिपका हुआ है, तो इसको सबसे पहले रिमूव करते हैं। तो गाइज यहाँ पे जो कि कुछ इस टाइप का जो कि आप लोगों को एक डिस्प्ले देखने को मिलेगा। ओके, तो गाइज यहाँ पे सबसे पहले हम लोग इसकी बिल्ड क्वालिटी एंड गाइज यहाँ पे जो कि इसके डिजाइनिंग की बात करेंगे तो जो कि आप लोगों को मेरे पास अभी बेसिकली है एक येलो कलर के साथ, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे। एंड गाइज यहाँ पे जो कि मैं येलो कलर इसीलिए ऑर्डर किया कि दोस्तों यहाँ पे येलो कलर मुझे काफ़ी यहाँ पे इंप्रेसिव लगता है। जब भी दोस्तों आप अपने हैंड में इसको जो कि पहनेंगे तो काफ़ी दोस्तों यहाँ पे जो कि आपके इंप्रेसिव फील एंड गाइज यहाँ पे एक इंप्रेसिव लुक भी आपको देगा। तो गाइस इसके अगर हम लोग पीछे की बात करें तो यहाँ पे जो कि आप लोग देख सकते हैं, ये देखिए, तो यहाँ पे जो कि एक यू एस बी कनेक्टर है। ओके एंड गाइस यहाँ पे जो कि आप लोगों को लिखा हुआ है डिजाइन बाय Realme। तो यहाँ से जो कि आप लोग यू एस बी को कनेक्ट करके अपने ये जो Realme Band इसको जो कि चार्ज वगैरह कर सकते हैं। तो गाइस अभी मैं जो कि आप लोग को बताता हूँ कि आप लोग कैसे इसको जो कि चार्ज वगैरह करें। तो इससे पहले उससे जो कि काफ़ी एक लाइट वेट है। ओके, तो जब भी आप इसको हैंड में पहनेंगे तो बिल्कुल से यहाँ पे आप लोगों का हैवी फील नहीं होगा, क्योंकि इसको जो कि बहुत ही लाइट वेट बनाया गया है। तो गाइस इसको जो कि सबसे पहले अगर आप लोग स्टार्ट करना चाहेंगे तो क्या करना होगा, तो गाइस ये जो स्ट्रिप आप लोगों को मिलता है तो इसको जो कि आप लोग जोर से यहाँ पे एक खींचना होगा। ओके, तो ये देखिए, then guys ये जो कि खुल जाएगा। ओके एंड यहाँ पे जो कि आप लोग देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे जो कि एक यू एस बी कनेक्टर दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप लोग जैसे ही किसी भी एडाप्टर से दोस्तों इसको जो कि कनेक्ट वगैरह करेंगे, then guys यहाँ पे जो कि आप लोगों का स्क्रीन ऑन हो जाएगा। एंड गाइज यहाँ पे जो कि एक बार से आप लोग चार्ज में डाल देना। ओके then guys यहाँ पे जो कि आप लोग का स्क्रीन कुछ इस टाइप का एक ऑन होकर आपके सामने आ जाएगा। Then दोस्तों इसको जो कि आप लोग निकाल सकते हैं, जस्ट इसको जो कि स्टार्ट करने के लिए आपको जो कि डालना होगा किसी भी एक एडाप्टर के साथ। तो चलिए इसको जो कि एक बार से कर देते हैं इन अभी, ठीक है, क्योंकि इसका काम अभी तो हो चुका है। एंड गाइज आप लोग जो कि कुछ स्टेप्स जो कि चार्ज भी इसको दे सकते हैं, जैसे कि मैं आप लोगों को दिखा दिया एक कनेक्ट करके एक एडाप्टर से।
Then guys इसको जो कि कस्टमाइज़ करने के लिए एक जो कि एप्लीकेशन का आप लोगों को ज़रूरत होगा। एंड गाइज ये जो कि है बेसिकली Realme link, इसका जो कि लिंक मैं तो आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों यहाँ पे डाल दिया हूँ, या फिर गाइज इसको जो कि आप लोग प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे कुछ इस टाइप का जो कि Realme link का लोगो आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो एक बार से इसको जो कि ओपन कर लेना है। ओके then guys यहाँ पे आप लोग जैसे इसको ओपन करेंगे तो एक बार से साइन इन वगैरह कर लेना। Then guys यहाँ पे जो कि आप लोग जैसे इसके अंदर टैप करेंगे तो कुछ इस टाइप का जो कि एक इंटरफेस आएगा। तो गाइज अभी जो कि हम लोगों को बैंड को इसके अंदर जो कि कनेक्ट करना है, तो गाइज यहाँ पे जो कि हम लोग बैंड के अंदर एक बार से क्लिक करेंगे। ओके then guys यहाँ पे जो कि सर्चिंग में आ जाएगा। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए जो कि सर्च में ये आ चुका है। तो इसके अंदर एक बार से आप लोग टैप करेंगे। Then guys यहाँ पे जो कि कनेक्टिंग का ऑप्शन आप लोगों के सामने आ जाएगा। तो कुछ टाइम जो कि यहाँ पे वेट करना है। तो गाइज यहाँ पे जो कि अभी वेटिंग फॉर कंफर्मेशन के लिए है, तो यहाँ पे जो कि आप लोग को एक बार से कंफर्म करना है। तो क्या करना होगा इस, तो ये जो नीचे आप लोग ये ऑप्शन देखने को मिलता है, तो इसके अंदर जो कि एक बार से आप लोग टैप करके रखेंगे कुछ सेकंड के लिए। Then guys यहाँ पे ये देखिए कनेक्टेड सक्सेसफुली। तो गाइज यहाँ पे कनेक्ट हो जाने के बाद ये जो आप लोग का मिलता है सेटिंग्स वाला ऑप्शन, तो इसके अंदर आप लोग जैसे जाएंगे then guys यहाँ पे जो कि आप लोग का बहुत सारा ऑप्शन दिखाई देगा। ओके तो गाइज यहाँ पे जो कि सबसे फर्स्ट अगर बात करें इसकी जो कि वॉच फेस की, तो, तो यहाँ पे जो कि टोटल फाइव वॉच फेस अभी फिलहाल दिया गया है। तो ये जो कि दोस्तों फर्स्ट वाला, ओके then guys ये जो कि सेकंड वाला, एंड गाइज ये जो कि है थर्ड वाला, एंड ये जो कि है फोर्थ, एंड ये गाइज है जो कि फिफ्थ। तो गाइज यहाँ पे जो कि पांचों वॉच फेस काफ़ी इंप्रेसिव दिखता है। नेक्स्ट टाइम अपडेट के बाद शायद से और भी वॉच फेस को यहाँ पे ऐड किया जा सकता है। एंड गाइज इसके नीचे आप लोग का मिलता है एक इनकमिंग कॉल का ऑप्शन, तो इसको अगर आप लोग इनेबल करेंगे तो क्या होगा, जब भी आपके डिवाइस के अंदर कोई भी इनकमिंग कॉल वगैरह आएगा तो आपका Realme band का डिस्प्ले के ऊपर वो जो कि शो करेगा। तो आप लोग जो कि अपने बैंड से भी कॉल को डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। तो वो मैं दोस्तों आप लोगों को बाद में दिखाऊंगा। ओके एंड यहाँ पे दोस्तों ये देखिए जो मैसेजेस का नोटिफिकेशन है, तो यहाँ पे जो कि इसको भी अगर आप लोग टर्न ऑन यहाँ पे कर देते हैं तो ये देखिए एस एम एस का यहाँ पे आप लोग करके रख सकते हैं, ट्विटर, फेसबुक, व्हाट्सअप, कोई भी दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग का नोटिफिकेशन आता है तो आपका जो कि स्क्रीन के अंदर शो करेगा। तो यहाँ पे जिसका नोटिफिकेशन आपको चाहिए आपके Realme band के ऊपर, तो इसको जो कि एक बार से आप लोग यहाँ पे इनेबल कर लेना है। ओके then guys यहाँ पे और भी बहुत सारा ऐसा जो कि आप लोग का ऑप्शन देखने को मिलता है, लाइक ये देखिए हार्ट रेट मॉनिटर का भी ऑप्शन। एंड गाइज यहाँ पे जो कि ये देखिए do not disturb mode का भी ऑप्शन आप लोग देखने को मिल जाएगा इसके अंदर। एंड गाइज यहाँ पे जो कि रेज टू वेकअप का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। I mean दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग नहीं चाहते हैं कि आपका जो Realme band हो ऑटोमेटिक इसका जो कि स्क्रीन ऑन हो जाए, तो इसको जो कि आप लोग यहाँ पे डिसेबल भी करके रख सकते हैं। एंड गाइज यहाँ पे जो कि आप लोग को ब्राइटनेस का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा, यानी कि गाइज यहाँ पे जो कि आप लोग लोग खुद से यहाँ पे जो कि ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हैं। नीचे इसका जो कि आप लोग का नाइट ब्राइटनेस सेटिंग्स का भी एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। एंड गाइज यहाँ पे जो कि आप लोगों को हार्ट रेट रेंज का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। एंड इसके नीचे गाइज यहाँ पे जो कि देखिए स्क्रीन रोटेशन का भी ऑप्शन दिया गया है, तो, तो इसको आप लोग जैसे यहाँ पे इनेबल करेंगे ओके, तो ये देखिए गाइज यहाँ पे जो कि आप लोग इसको लुक कीजिए, देखिए यहाँ पे जो कि आप लोगों का कुछ डिस्प्ले गाइज यहाँ पे रोटेट हो चुका है। तो इसको एक बार से कर देते हैं हम लोग अभी फिलहाल डिसेबल।
तो ये देखिएगा यहाँ पे फिर से पोर्ट्रेट मोड के अंदर ये आ चुका है। और गाइज यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सेटिंग ये है कि ये जो आप लोग का मिलता है एक डिवाइस अपडेट का ऑप्शन, ओके। तो यहाँ से जो कि आप लोग चेक वगैरह कर सकते हैं कि आपके Realme Band के ऊपर कुछ नया कोई अपडेट वगैरह आया है कि नहीं आया है, ठीक है। तो अभी जो कि दोस्तों फिलहाल ये जो कि लेटेस्ट वर्जन है, अभी firmware is up to date. तो गाइज यहाँ पे जो कि आप लोग कुछ ये सब ऑप्शन देखने को मिलेगा सेटिंग्स के अंदर। तो यहाँ से जो कि आप लोग कस्टमाइज वगैरह कर सकते हैं अपने Realme Band को। एंड गाइज यहाँ पे जो कि आप लोग को होम के अंदर दिखाया जाएगा, ये देखिए कनेक्टेड। एंड गाइज यहाँ पे इसके नीचे दिया गया ये देखिए बैटरी परसेंटेज, अभी जो कि फिलहाल इसके अंदर छियासी परसेंट बैटरी है। एंड गाइज यहाँ पे जो कि आप लोग स्टेप वगैरह भी यहाँ पे देख सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे मैं आप लोग जो ये कॉल करके अभी फिलहाल दिखाता हूँ, ओके। तो गाइज यहाँ पे देखिए एक जो कि कॉल यहाँ पे भी आ रहा है, तो इसको आप लोग क्लिक करके इसको जो कि आप लोग डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं कुछ यहीं से। तो ये देखिए, तो गाइज यहाँ पे जो कि ये भी डिस्कनेक्ट हो चुका है। तो गाइज यहाँ पे जो कि आप लोग कुछ ये सब जो कि अभी फिलहाल कंट्रोल कर सकते हैं अपने हैंड से, ओके। तो ये देखिए अभी फिलहाल इसके अंदर, तो ये देखिए यहाँ पे जो कि रन में अगर आप लोग क्लिक वगैरह करते हैं तो ये देखिए यहाँ पे जो कि रन दोस्तों यहाँ पे टाइमर होने के बाद ये जो कि स्टार्ट अभी फिलहाल हो जाएगा। एंड यहीं से जो कि आप लोग इसको डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे टैप करके आप लोग रखिए कुछ टाइम के लिए, then guys यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक ये जो कि डिस्कनेक्ट भी हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पे जो काफ़ी एक हैंडी एंड गाइज यहाँ पे काफ़ी एक हैसल फ्री एक फील देता है जो कि Realme Band, okay. इसका लुक भी दोस्तों यहाँ पे काफ़ी एक इंप्रेसिव लुक इसका जो कि बनाया गया है। तो गाइज यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो अंडर फिफ्टीन हंड्रेड कोई भी दोस्तों यहाँ पे बैड डील नहीं है। तो अगर आप लोग सोच रहे हैं एक बैंड लेना तो आप लोग बिल्कुल से दोस्तों यहाँ पे Realme Band के साथ जा सकते हैं, क्योंकि गाइस यहाँ पे जो कि आप लोगों को बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलता है, ओके। और इसके साथ दोस्तों यहाँ पे जो कि आप लोग को अंडर फिफ्टीन हंड्रेड एक कलरफुल डिस्प्ले भी देखने को मिल रहा है। तो गाइज अगर आप लोग कुछ पर्टिकुलर फीचर के ऊपर वीडियो चाहते हैं Realme Band का, तो आप लोग नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं दोस्तों एक वीडियो आप लोगों का बनाकर यहाँ पे जो कि दे दूंगा। तो गाइज यहाँ पे उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों का पसंद आएगा। वीडियो अगर पसंद वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी एक बार से आप लोग प्रेस कर लेना। मिलता हूँ इस वीडियो दोस्तों, बाय एंड एज यूजुअल जय हिंद।